उत्तर प्रदेश सरकार के जल सक्ती विवाग के राज्यमंत्री दिनेश खटिक ने इस्तिफा दे दिया है इस्तिफा देते हुए गंभीर आरोप लगाए हैं अधिकारियों पर ट्रांसपर पूस्टिंग के दौरान पैसे यानि घूस खाने के घूस खोरी करने के और साथ ही ये कहा है कि दलित होने की वज़़ा से हमारी कोई भी सुनवाई नहीं की जाती बकाइदा दिनेश खटिक ने पत्र लिखा है ग्रेह मंत्री अमित साह को और सम्भोधित किया है राश्टी अध्यक्ष भाजपाजेपी नड़ा को और साथ ही प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी को भी और बकाइदा लिखा है कि दलित होने के कारण मुझे मेरी न कोई सुनवाई होती है न जानकारी दी जाती है सिर्φ गाडी दे दी गई है और उन्होंने अंत में अफसोस भी जताया है कि क्या सिर्फ गाडी देना ही एक मंतरी के लिए काफी होता है आइए हम उनके पत्र का एक हिस्सा आपको पढ़ कर सुनाते हैं कि एक दलित मंत्री होने के नाते उनको योगी सरकार में कितनी मुश्किलें और कष्ट जहलने पड़े हैं। वह अपने सिकायती पत्र में जो इस्तिफा दिया है उसमें वह लिखते हैं। कि दलित समाज में जुड़े होने के कारण मुझे भी एक इमांदार एवंग स्वक्षवी वाले माननी अमुख्यमंत्री स्री योगी आदित्तिनाथ जी के नित्रतों में जल सक्ति विवहाग में राज्यमंत्री नियुक्त किया गया जिससे पूरा दलित समाज, उत्साहित ए नहीं की जाती और नहीं मुझे किसी बैठक की सूचना दी जाती है, नहीं विवहाग में कौन-कौन सी योजनाएं वर्तमान में संचालित हैं तथा उस पर क्या कारवाई हो रही है, इत्यादि कोई सूचना अधिकारियों द्वारा नहीं दी जाती है, जिसके कारण राज् मंत्री दिनेज खटिक ने यह पत्र लिखा है, प्रधान मंत्री मोधी को सम्वोधित किया है, बाजपात ध्यक जेपी नड़ा को और ग्री मंत्री अमत साह को, इससे बहुत साफ हो रहा है कि जीरो टॉलरेंस की जो बात योगी आदितिनात कहते हैं, वह कितनी सतही और उप आगे आपको दिखाते हैं कि वह ट्रांस्पर पोस्टिंग पर किस तरह के बड़े आरोप लगाते हैं, आगे लिखते हैं, इस विभाग में अस्थानांतरन सत्र में बहुत बड़ा भरष्टाचार किया गया है, यह पत्र जैसा कि हमने आपको बताया है, यह पत्र दिनेज खटिक का लिखा हुआ है, जो कि राज्यमंत्री रह योगी आदितिनाथ की सरकार में, इस विभाग में अस्थानांतरन सत्र में बहुत बड़ा भरष्टाचार किया गया है, श्री योगी आदितिनाथ माननीय मुख्यमंत्री जी के जीरो टॉलरेंस नीती को ध्यान में 222 दिनांक 9-7-2022 को मांगे गई, तो उसकी भी सूचना अभी तक नहीं दी गई, इतना ही नहीं, अब आईए, सेग्रेटरी सहाब का क्या रवईया है, मंत्री को लेकर वह भी पढ़िये, कई दिनों बाद विभागा धक्चि से दुर्भास परवारता करके, सूचना है आसुने ही टेलीफोन काट दिये और वह भी मेरी बात को अंसुना कर दिये, जो एक जनप्रतिनिदी का बहुत बड़ा अपनान है, अब वह अंत में क्या कहते हैं वह सुनिये, मैं एक दलिज्जातिगा मंत्री हूँ, इसलिए इस विभाग में मेरे साथ बहुत ज्यादा भ भी बहुत बड़ा ब्रस्टा चार फैला हुआ है जो ग्राउन पर जाने पर पता चलता है और जब मैं कोई सिकायत किसी अधिकारी के विरुद करता हूँ तो उस पर भी कोई कारवाई नहीं की जाती है चाहें तो इसके किसी एजेंसी से जाच भी कराई जा सकती है यह बात को कोई आम आदमी कोई आटि आई कारे करता कोई पत्रकार कोई विरोधी दल का नेता नहीं कर रहा है आप ध्यान रखिए यह सिकायत दिने इस खटिक जो राजिमंत्रे जल सकती विवाग उत्तर प्रदेश सरकार योगी आदित नात के नत्रतुमें हैं इससे बहुत साफ है क कि परते किस तरह से तह दर तह बैठी हुई हैं योगी सरकार के भीतर लेकिन उपर चिकनाई और प्रचार का आलम ऐसा है कि मीडिया का बड़ा हिस्सा इस गंभीर प्रस्ण को नहीं उठा रहा है आपको बताय देते हैं कि दिने इस खटिक ने दो महतो कॉन सवाल इस पत्र रहे हैं वह ये पहला ये कि ट्रांसपर पोस्टिक में बड़ा भरस्टाचार हुआ है बकाइदा उन्होंने अधिकारियों के नाम लिखे हैं अनिल गर्ग के बात कही है उन्होंने सचीव के बारे में कहा है बकाइदा कहा है कि सचीव ने फोन नहीं उठाया बात नहीं की जवाब नहीं दिया और उससे भी बड़ा प्रफटाचार ये है जो कि दलित होने के नाते है कि अब तक उनको विभाग का कारेभार ही नहीं दिया गया इसलिए सायदिया कहा जाता है कि योगी के सरकार में ज्यादा तर मंत्रे सिर्फ अंगूठा लगाने वाले हैं हां में हा सरकार को चाहती है वह भी बहुत निरास है क्योंकि नमामी गंगे में भी घोर भरस्टाचार की बात मंत्री कहते हैं एक बार पत्र को फिर से आप लोग सिलसिलवार देखिए जन जोर जन ताकी में